C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय चार। पदार्थ, धातु और अधातु, पृष्ठ चवालीस से पृष्ठ पचपन तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय चार, पदार्थ, धातु और अधातु, पृष्ठ चवालीस। पदार्थ, धातु और अधातु। आप लोहा, एल्यूमीनियम, तांबा आदि जैसे कुछ पदार्थों से परिचित हैं। कुछ पदार्थ सारणी चार दशमलव एक में दिए गए हैं। सारणी चार दशमलव एक, पदार्थों की दिखावट और Kathorta. इस सारणी में तीन मुख्य शीर्षक हैं। वस्तु या पदार्थ, दिखावट, चमकदार या निष्प्रभ, Kathorta, बहुत कठोर या बहुत कठोर नहीं। इस सारणी में वस्तु व पदार्थ शीर्षक के नीचे कुछ वस्तुओं और पदार्थों के नाम लिखे गए हैं। आयरन यानी लोहा, कोयला, सल्फर यानी गंधक, एल्यूमीनियम, कॉपर यानी तांबा और उसके नीचे रिक्त स्थान दिया गया है। वस्तु व पदार्थ के सामने दो कॉलम हैं और वो दोनों खाली हैं। क्या आप उन पदार्थों के नाम बता सकते हैं जो धातु हैं? सारणी चार दशमलव एक में शेष पदार्थ अधातु हैं। धातुओं का अधातुओं से अंतर उनके भौतिक और रासायनिक गुणों के आधार पर किया जा सकता है। स्मरण करिए कि चमक और Kathorta भौतिक गुण हैं। चार दशमलव एक धातुओं और अधातुओं के भौतिक गुण। क्या आपने लोहार को लोहे के टुकड़े अथवा लोहे से निर्मित वस्तु जैसे फावड़ा, बेलचा, कुल्हाड़ी आदि को पीटते हुए देखा है? क्या इन वस्तुओं को पीटने पर आप इनके आकार में कोई परिवर्तन पाते हैं? क्या कोयले के टुकड़े को पीटने पर भी वैसे ही परिवर्तन की अपेक्षा करते हैं? आइए जानें। क्रियाकलाप चार दशमलव एक।
एक लोहे की कील, एक कोयले का टुकड़ा, एक मोटे एल्यूमीनियम तार का टुकड़ा और एक पेंसिल लेड लीजिए। लोहे की कील लेकर उसे हथौड़े द्वारा पीटिए। चित्र चार दशमलव एक। हथौड़े से लोहे की कील को पीटना। परंतु ध्यान रहे कि इस प्रक्रम में आप स्वयं को चोट न पहुँचा लें। ज़ोर से पीटने का प्रयास करिए। एल्यूमीनियम के तार पर भी ज़ोर से चोट करिए। इसी प्रकार का प्रक्रम कोयले के टुकड़े और पेंसिल लेड के साथ भी करिए। अपने प्रेक्षणों को सारणी चार दशमलव दो में रिकॉर्ड करिए। सारणी चार दशमलव दो। पदार्थों की Aaghaatvardhaniyata. इस सारणी में दो शीर्षक दिए गए हैं। पहला वस्तु या पदार्थ और दूसरा आकार में परिवर्तन, चपटा हो गया या टुकड़े हो गए। वस्तु या पदार्थ के नीचे चार अलग-अलग वस्तुओं के नाम लिखे गए हैं। लोहे की कील, कोयले का टुकड़ा, एल्यूमीनियम की तार, पेंसिल लेड। इन सभी के आगे रिक्त स्थान दिए गए हैं। पृष्ठ 45। आपने देखा कि लोहे की कील और एल्यूमीनियम के तार को पीटने पर उनका आकार परिवर्तित हो गया। यदि उन्हें अधिक शक्ति से पीटा जाए तो उन्हें शीट में परिवर्तित किया जा सकता है। आप संभवतः मिठाइयों को सजाने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले चांदी के वर्क से भी परिचित होंगे। आप एल्यूमीनियम, पन्नी, पर्णिका द्वारा खाद्य सामग्री को लपेटने के उपयोग से भी अवश्य परिचित होंगे। धातुओं का गुण जिसके कारण उन्हें पीटकर शीट में परिवर्तित किया जा सकता है, Aaghaatvardhaniyata कहलाता है। ये धातुओं का अभिलाक्षणिक गुण है। जैसा आपने देखा होगा, कोयले और पेंसिल लेड जैसे पदार्थ ये गुण प्रदर्शित नहीं करते। क्या हम इन्हें धातु कह सकते हैं? क्या आप बिना प्लास्टिक या लकड़ी के हत्थे वाले गर्म धातु के पात्र को स्वयं को बिना आघात पहुंचाए पकड़ सकते हैं? शायद नहीं। क्यों? कुछ अन्य अनुभवों की सूची बनाने का प्रयास करिए जिसमें एक लकड़ी या प्लास्टिक का हत्था आपको घायल होने से बचाता है जब आप गर्म वस्तुओं को पकड़ते हैं। इन अनुभवों के आधार पर आप लकड़ी और प्लास्टिक द्वारा ऊष्मा के चालन के विषय में क्या कह सकते हैं?
आपने एक विद्युत कर्मी को पेचकस से काम करते देखा होगा। उसका हत्था किस प्रकार का होता है? क्यों? आइए जानें। क्रियाकलाप चार दशमलव दो। याद करिए, किसी वस्तु में विद्युत का प्रवाह होता है या नहीं, ये परीक्षण करने हेतु विद्युत परिपथ कैसे बनाया जाता है? चित्र चार दशमलव दो, विद्युत परिपथ। आपने कक्षा छह में विभिन्न वस्तुओं के साथ ये क्रियाकलाप किया होगा। अब इसी क्रियाकलाप को सारणी चार दशमलव तीन में दिए गए पदार्थों के साथ दोहराइए। प्रेक्षण लीजिए और इन पदार्थों को सुचालकों और कुचालकों में वर्गीकृत करिए। सारणी चार दशमलव तीन, पदार्थों की वैद्युत चालकता। इस सारणी में तीन मुख्य शीर्षक दिए गए हैं। क्रम संख्या, पदार्थ, सुचालक या कुचालक। क्रम संख्या एक, लोहे की छड़ या कील। क्रम संख्या दो, गंधक। क्रम संख्या तीन, कोयला। क्रम संख्या चार, तांबे की तार। इन चारों पदार्थों के नामों के आगे दिए गए कॉलम खाली हैं। आपने पाया कि लोहे की छड़, कील और तांबे का तार सुचालक हैं, जबकि गंधक और कोयला कुचालक हैं। पहेली ने कहा, ओ, अपने अनुभव स्मरण करने और फिर इस क्रियाकलाप का अर्थ ये दिखाना था कि धातु ऊष्मा और विद्युत के सुचालक होते हैं। ये हमने कक्षा छह में सीखा था। आप एल्यूमीनियम और तांबे की तारों का उपयोग कहाँ देखते हैं? क्या आपने कोयले की तारें देखी हैं? निश्चित रूप से नहीं। धातुओं का वो गुण जिससे उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तित किया जा सकता है, Tanyata कहलाता है। क्या आपने कभी लोहे की शीट या प्लेट, धातु का सिक्का और एक कोयले का टुकड़ा फर्श पर गिराकर उनसे उत्पन्न ध्वनि के अंतर पर ध्यान दिया है? यदि नहीं तो अब आप प्रयास कर सकते हैं। पृष्ठ छियालीस। क्या आप उत्पन्न ध्वनियों में कोई अंतर पाते हैं? क्या आपने मंदिरों में लकड़ी की घंटियाँ देखी हैं? क्या आप इसका कारण बता सकते हैं? धातुओं से बनी वस्तुओं को जब कठोर सतह से टकराया जाता है तो एक निनाद ध्वनि, रिंगिंग साउंड उत्पन्न होती है।
माना आपके पास दो समान दिखने वाले डिब्बे हैं, एक लकड़ी से निर्मित और दूसरा धातु से। क्या आप दोनों डिब्बों पर चोट करके बता सकते हैं कि कौन सा डिब्बा धातु का बना हुआ है? क्योंकि धातु गायन ध्वनियाँ उत्पन्न करते हैं, अतः वे Dhwanik कहलाते हैं। धातुओं के अलावा अन्य पदार्थ Dhwanik नहीं होते। उक्त क्रियाकलाप करने के पश्चात हम कह सकते हैं कि कुछ पदार्थ कठोर, चमकीले, आघातवर्ध, तन्य, Dhwanik और ऊष्मा तथा विद्युत के सुचालक होते हैं। पदार्थ जिनमें सामान्यतया ये गुण होते हैं, धातु कहलाते हैं। धातुओं के उदाहरण हैं iron, copper, aluminium, calcium, magnesium इत्यादि। इसके विपरीत कोयले और सल्फर जैसे पदार्थ नरम हैं तथा दिखने में मलिन हैं। ये हथौड़े की हल्की चोट से टूटकर चूरा हो जाते हैं। Dhwanik नहीं है और ऊष्मा तथा विद्युत के कुचालक हैं। ये पदार्थ Adhaatu कहलाते हैं। अधातुओं के उदाहरण हैं सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन, फास्फोरस इत्यादि। सोडियम और पोटेशियम धातु नर्म होते हैं और उन्हें चाकू से काटा जा सकता है। मरकरी अर्थात पारा केवल ऐसा धातु है जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाता है। ये अपवाद है। चार दशमलव दो धातुओं और अधातुओं के रासायनिक गुण। ए, ऑक्सीजन से अभिक्रिया। आप आयरन में जंग लगने की परिघटना से परिचित हैं। जंग बनने की अभिक्रिया का स्मरण कीजिए। आपने कक्षा सात में मैग्नीशियन रिबन के वायु में दहन का क्रियाकलाप किया है। आपने सीखा था कि दोनों प्रक्रमों में ऑक्साइड बनते हैं। आयरन और मैग्नीशियम की ऑक्सीजन के साथ निम्नलिखित अभिक्रियाओं को पूरा कीजिए। आयरन Fe जमा ऑक्सीजन O2 जमा जल H2O प्रश्न चिन्ह। मैग्नीशियम Mg जमा ऑक्सीजन O2 प्रश्न चिन्ह। क्रियाकलाप चार दशमलव तीन। आइए आयरन, ऑक्सीजन और जल की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप बने जंग की प्रकृति की जाँच करें। लगभग एक चम्मच जंग को इकट्ठा करिए और उसे बहुत थोड़े जल में घोलिए। आप पाएँगे कि वो जल में निलंबन के रूप में रहता है। लटकन को अच्छी तरह हिलाइए। विलयन का परीक्षण क्रमशः लाल और नीले लिटमस पत्रों से करिए। चित्र चार दशमलव तीन। आप क्या देखते हैं? विलयन अम्लीय है या क्षारीय?
चित्र चार दशमलव तीन। जंग की प्रकृति का परीक्षण। इस चित्र में जंग दिखाया गया है, साथ ही जंग का निलंबन होते हुए दिखाया गया है और लाल लिटमस पत्र भी दिखाया गया है। पृष्ठ सैंतालीस। पहेली ने पूछा, क्या कॉपर में भी जंग लगता है? मैंने कॉपर के बर्तनों की सतह पर हरा पदार्थ जमा हुआ देखा है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। जब कॉपर के बर्तन को लंबे समय तक नम वायु में खुला रखा जाता है तो उस पर एक हल्की हरी परत जम जाती है। ये हरा पदार्थ कॉपर हाइड्रोक्साइड COOH2 और कॉपर कार्बोनेट CuCO3 का मिश्रण होता है। अभिक्रिया निम्नलिखित है। 2Cu plus H2O plus CO2 plus O2 CuOH2 plus CuCO3। Note करें H2O plus CO2 नम वायु के लिए प्रयोग किया गया है। अब मैग्नीशियन रिबन के दहन के क्रियाकलाप का स्मरण करिए। मैग्नीशियन रिबन का दहन करने पर प्राप्त राख को जल में घोलकर उसकी अम्लीय, क्षारीय प्रकृति जानने हेतु विलयन का परीक्षण करते हैं। विलयन अम्लीय है या क्षारीय, आप इसको किस प्रकार सुनिश्चित करेंगे? आपने प्रेक्षण किया होगा कि लाल लिटमस नीला हो जाता है, इसलिए मैग्नीशियम के ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है। सामान्यतः धात्विक ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति के होते हैं। आइए अब अधातुओं की ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया का प्रेक्षण करें। क्रियाकलाप चार दशमलव चार। शिक्षक द्वारा कक्षा में प्रदर्शित की जाएँ। चूर्णित सल्फर की कुछ मात्रा एक उद्दहन चम्मच में लीजिए और उसे गर्म करिए। यदि उद्दहन चम्मच उपलब्ध न हो तो आप किसी भी बोतल का धातु का ढक्कन ले सकते हैं। इसके चारों ओर एक धातु का तार लपेट दीजिए, जैसा कि चित्र चार दशमलव चार ए में दिखाया गया है। जैसे ही सल्फर जलना प्रारंभ हो तो चम्मच को एक गैस जार या कांच के गिलास में ले जाइए। चित्र चार दशमलव चार ए।
गिलास को एक ढक्कन से ढक दीजिए जिससे बनने वाली गैस बाहर न जा सके। कुछ समय पश्चात चम्मच को हटा दीजिए। गिलास में थोड़ा जल डालिए और तुरंत ढक्कन से वापस ढक दीजिए। अब गिलास को भली भांति हिलाइए। विलयन का परीक्षण क्रमशः लाल और नीले लिटमस पत्रों से करिए। चित्र चार दशमलव चार बी। चित्र चार दशमलव चार ए। इस चित्र में सल्फ़र चूर्ण का दहन दिखाया गया है। इस चित्र में काम चलाऊ उद्दहन चम्मच भी दिखाया गया है। चित्र चार दशमलव चार बी। इस चित्र में लिटमस पत्रों द्वारा विलयन का परीक्षण दिखाया गया है। पृष्ठ 48 इस पृष्ठ में सबसे ऊपर सारणी चार दशमलव चार दर्शाई गई है। सारणी चार दशमलव चार, अम्लों और क्षारों में धातु और अधातु। इस सारणी में पाँच मुख्य शीर्षक दिए गए हैं। क्रम संख्या, क्षार का नाम, धातु, अम्ल का नाम, अधातु। क्रम संख्या एक के सामने क्षार का नाम शीर्षक के नीचे लिखा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। धातु के नीचे लिखा है कैल्शियम। अम्ल का नाम लिखा है सल्फ्यूरिक अम्ल। अधातु, सल्फ़र। इसी तरह क्रम संख्या दो, तीन, चार और पाँच के सामने वाले कोष्ठ खाली हैं। सल्फ़र और ऑक्सीजन की अभिक्रिया में बनने वाले उत्पाद का नाम सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस है। जब सल्फ़र डाइऑक्साइड को जल में विलय करते हैं तो सल्फ्यूरस अम्ल प्राप्त होता है। अभिक्रिया निम्न प्रकार से दी जा सकती है। सल्फ़र डाइऑक्साइड SO2 जमा जल H2O sulphur अम्ल H2SO3 sulphurous अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। सामान्यतः अधातुओं के ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति के होते हैं। प्रयोगशाला में काम आने वाले कुछ अम्लों और क्षारों के नाम याद करिए जो आपने कक्षा सात में पढ़े थे। उनके नाम सारणी चार दशमलव चार में लिखिए। उनमें उपस्थित धातु अथवा अधातु की पहचान करिए जो ऑक्सीजन के साथ ऑक्साइड बनाता है। बी, जल के साथ अभिक्रिया। आइए देखें धातु और अधातु किस प्रकार जल से अभिक्रिया करते हैं।
इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। सोडियम धातु बहुत अभिक्रियाशील होता है। यह ऑक्सीजन और जल के साथ अत्यंत तीव्र अभिक्रिया करता है। अभिक्रिया में बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए यह मिट्टी के तेल में संचित रखा जाता है। क्रियाकलाप चार दशमलव पाँच। शिक्षक द्वारा कक्षा में प्रदर्शित किया जाए। प्रदर्शन के समय विशिष्ट सावधानी रखी जाए कि सोडियम धातु के टुकड़े का आकार लगभग गेहूँ के दाने के बराबर हो। इसे चिमटी द्वारा पकड़ना चाहिए। एक 250 ml का बीकर यानी कांच का गिलास लीजिए। इसे आधा जल से भर लीजिए। अब सावधानी पूर्वक एक छोटा सोडियम धातु का टुकड़ा काटिए। फ़िल्टर पत्र का उपयोग कर इसे सुखा लीजिए और फिर रुई के छोटे टुकड़े में लपेट लीजिए। रुई में लिपटे सोडियम के टुकड़े को बीकर में डाल दीजिए। सावधानी पूर्वक प्रेक्षण लीजिए। प्रेक्षण लेते समय बीकर से दूर रहें। जब अभिक्रिया बंद हो जाए, बीकर को छूइए। आप क्या अनुभव करते हैं? क्या बीकर गर्म हो गया? विलयन का लाल और नीले लिटमस पत्रों से परीक्षण करिए। विलयन अम्लीय है या क्षारीय? चित्र चार दशमलव पाँच। इस चित्र में सोडियम की जल से अभिक्रिया दिखाई गई है। पृष्ठ उनचास। आपने देखा कि सोडियम जल के साथ तीव्र अभिक्रिया करता है। कुछ अन्य धातु ऐसा नहीं करते। उदाहरण के लिए आयरन जल से धीमी अभिक्रिया करता है। सामान्यतः अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करते, यद्यपि वे वायु में बहुत सक्रिय हो सकते हैं। इस प्रकार के अधातुओं को जल में रखा जाता है। उदाहरण के लिए फास्फोरस एक बहुत सक्रिय अधातु है। वायु में खुला रखने पर यह आग पकड़ लेता है। फास्फोरस से वायुमंडलीय ऑक्सीजन का संपर्क न हो, इसलिए उसे जल में रखा जाता है। सी, अम्लों से अभिक्रिया। आइए देखें धातु और अधातु अम्लों के साथ किस प्रकार व्यवहार करते हैं।
क्रियाकलाप चार दशमलव छह। सावधानी। परख नली के मुँह को अपने चेहरे से दूर रखिए। परख नली पकड़ने के लिए परख नली होल्डर का प्रयोग करिए। सारणी चार दशमलव पाँच में सूचीबद्ध धातुओं और अधातुओं के नमूने पृथक परख नलियों में लीजिए और उन्हें ए, बी, सी, डी, ई और एफ़ से चिन्हित कर दीजिए। ड्रॉपर की सहायता से प्रत्येक परख नली में एक एक करके पाँच एमएल तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालिए। अभिक्रिया का सावधानी पूर्वक प्रेक्षण करिए। यदि ठंडे विलयन में कोई अभिक्रिया नहीं होती तो परख नली को हल्का गर्म करिए। प्रत्येक परख नली के मुँह के पास एक जलती हुई माचिस की तीली लाइए। यही क्रियाकलाप तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के स्थान पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल लेकर दोहराइए। अपने प्रेक्षणों को सारणी चार दशमलव पाँच में लिखिए। क्या धातु और अधातु अम्लों से भिन्न प्रकार से अभिक्रिया करते हैं? परख नलियों के मुँह के पास जलती हुई माचिस की तीली लाने पर कुछ में पॉप ध्वनि क्यों उत्पन्न हुई थी? आपने पाया होगा कि अधातु सामान्यतः अम्लों से अभिक्रिया नहीं करते, परंतु धातु अम्लों से अभिक्रिया करते हैं और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं जो पॉप ध्वनि के साथ जलती है। आपने देखा कि कॉपर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से गर्म करने पर भी अभिक्रिया नहीं करता, परंतु ये सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया कर लेता है। इस पृष्ठ पर नीचे सारणी चार दशमलव पाँच दिखाई गई है। सारणी चार दशमलव पाँच, धातुओं और अधातुओं की अम्लों से अभिक्रिया। इस सारणी में चार मुख्य शीर्षक लिखे गए हैं। परखनली का चिन्ह, धातु या अधातु, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया, सामान्य ताप पर, गर्म करने पर, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया, सामान्य ताप पर, गर्म करने पर। परखनली ए के सामने लिखा है मैग्नीशियम, रिबन। परखनली बी, एल्यूमीनियम, पन्नी। परखनली सी, आयरन, छीलन। परखनली डी, कॉपर, छीला हुआ लचीला तार। परखनली ई, लकड़ी का कोयला, चूर्ण। परखनली एफ़, सल्फ़र, चूर्ण।
इन सभी के सामने दिखाए गए कोष्ठ खाली हैं। पृष्ठ 50 डी। क्षारों से अभिक्रियाएँ। क्रियाकलाप चार दशमलव सात। शिक्षक द्वारा प्रदर्शित की जाए। सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन बनाते समय सावधानी बरतिए कि सोडियम हाइड्रोक्साइड की टिकियाओं को प्लास्टिक स्पैचुला से पकड़ें। एक परखनली में सोडियम हाइड्रोक्साइड का ताज़ा विलयन, उसकी तीन चार टिकियाँ पाँच एमएल जल में घोलकर बनाइए। इसमें एक एल्यूमीनियम की पन्नी का टुकड़ा डालिए। एक जलती हुई माचिस की तीली परखनली के मुँह के निकट लाइए। ध्यान से प्रेक्षण लीजिए। चित्र चार दशमलव छह ए। परखनली ए, बी, सी, डी, ई तथा चित्र चार दशमलव छह बी। परखनली A, B, C, D, E. इनमें विस्थापन की अभिक्रियाएँ दिखाई गई हैं। पॉप ध्वनि क्या दर्शाती है? पहले की तरह पॉप ध्वनि हाइड्रोजन गैस की उपस्थिति दर्शाती है। धातु सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। अधातुओं की क्षारों से अभिक्रियाएँ जटिल हैं। ई विस्थापन अभिक्रियाएँ। कॉपर सल्फेट और आयरन के मध्य अभिक्रिया वाले क्रियाकलाप को याद करिए जो आपने कक्षा सात में किया था। आइए उस प्रकार की कुछ और अभिक्रियाओं को देखें। क्रियाकलाप चार दशमलव आठ। सौ मिलीलीटर के पाँच बीकर लीजिए और उन्हें ए, बी, सी, डी और ई चिन्हित कर दीजिए। प्रत्येक बीकर में लगभग 50 ml जल लीजिए। प्रत्येक बीकर में चित्र चार दशमलव छह ए में दर्शाए पदार्थों में से प्रत्येक का एक चम्मच डालकर घोल लीजिए। बीकर ए, कॉपर सल्फेट जमा जिंक का टुकड़ा। बीकर बी, कॉपर सल्फेट जमा लोहे की कील। बीकर सी, जिंक सल्फेट जमा तांबे की छीलन। बीकर डी, आयरन सल्फेट जमा तांबे की छीलन। बीकर ई, जिंक सल्फेट जमा लोहे की कील।
पृष्ठ इक्यावन। बीकरों को बिना छेड़े कुछ समय तक रखा रहने दीजिए। अपने प्रेक्षणों को नोटबुक में रिकॉर्ड करिए। आप विभिन्न बीकरों में क्या परिवर्तन देखते हैं? आपने पढ़ा है कि एक धातु दूसरे धातु को उसके यौगिक के जलीय विलयन से विस्थापित करता है। बीकर ए में जिंक, कॉपर सल्फेट विलयन से कॉपर को विस्थापित करता है और इसीलिए कॉपर सल्फेट का नीला रंग अदृश्य हो जाता है और बीकर के पैंदे पर कॉपर का लाल चूर्ण जमा हो जाता है। अभिक्रिया को निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जा सकता है। कॉपर सल्फेट नीला जमा जिंक, जिंक सल्फेट रंगहीन जमा कॉपर लाल। आप इसी प्रकार बीकर बी में होने वाली अभिक्रिया को लिख सकते हैं। पहेली ने कहा, मैंने बीकर ए और बी में होने वाली अभिक्रियाओं को समझ लिया है, परंतु मैं अभी भी भ्रमित हूँ कि बीकर सी, डी और ई में कोई परिवर्तन क्यों नहीं हुआ। बीकर सी में जिंक का कॉपर द्वारा और बीकर ई में आयरन द्वारा विस्थापन हो सकता है। इसी प्रकार बीकर डी में आयरन का विस्थापन कॉपर द्वारा हो सकता है। क्योंकि हम बीकर सी में कोई परिवर्तन नहीं देखते, हम इस निष्कर्ष पर पहुँच सकते हैं कि कॉपर जिंक सल्फेट से जिंक को प्रतिस्थापित करने में सक्षम नहीं है। परंतु क्यों? जब बीकर ए में जिंक कॉपर को प्रस्थापित कर सकता है, तो बीकर सी में कॉपर जिंक को प्रतिस्थापित क्यों नहीं कर सकता? याद रखिए, विज्ञान मनमाना नहीं होता। यह तथ्यों पर आधारित निश्चित नियमों का पालन करता है और यहाँ नियम यह है कि जिंक कॉपर और आयरन से अधिक अभिक्रियाशील है। एक अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातु को विस्थापित कर सकता है, परंतु कम अभिक्रियाशील धातु अधिक अभिक्रियाशील धातु को प्रतिस्थापित नहीं कर सकता। अब आप समझ सकते हैं कि बीकर डी और ई में विस्थापन अभिक्रियाएँ क्यों संपन्न नहीं हुईं। क्या आप जिंक, आयरन और कॉपर के मध्य अधिक अभिक्रियाशील से कम अभिक्रियाशील धातु के क्रम का अनुमान लगा सकते हैं? चार दशमलव तीन धातुओं और अधातुओं के उपयोग।
आपको अनुमान लगाने में सक्षम होना चाहिए कि क्यों धातुओं का उपयोग मशीनें, मोटर गाड़ियाँ, वायुयान, रेलगाड़ियाँ, उपग्रह, औद्योगिक साजो सामान, खाना बनाने के पात्र, जल बॉयलर आदि के निर्माण में किया जाता है। आप कुछ अधातुओं के उपयोगों से भी परिचित होंगे। यहाँ कुछ रोचक उपयोग दिए जा रहे हैं। हमें विश्वास है कि आप उनका सही अनुमान लगा पाएँगे। अधातु जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है और जिसे सभी सजीव श्वसन के समय अंदर लेते हैं। अधातु जिनका उपयोग उर्वरकों में पौधों की वृद्धि हेतु किया जाता है। अधातु जिसका उपयोग जल शुद्धिकरण प्रक्रम में किया जाता है। अधातु जिसका बैंगनी रंग का विलयन एंटीबायोटिक के रूप में घावों पर लगाया जाता है। पटाखों में प्रयुक्त होने वाले अधातु। आप अपने अनुभव से धातुओं और अधातुओं के कुछ और उपयोग जोड़ सकते हैं। पृष्ठ बावन। पहेली ने कहा, मैंने सुना है कि पौधों में मैग्नीशियम पाया जाता है। ये उनमें किस रूप में पाया जाता है? बूझो ने कहा, डॉक्टर ने मेरे शरीर में आयरन की कमी बताई है। मेरे शरीर में आयरन कहाँ है? इस पृष्ठ पर पीले रंग के कोष्ठ में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। आपने कक्षा सात में सीखा है कि रासायनिक अभिक्रियाओं में नए पदार्थ बनते हैं। ये पदार्थ उन पदार्थों से भिन्न होते हैं जिनमें अभिक्रिया होती है। अब यदि कोई पदार्थ रासायनिक अभिक्रियाओं द्वारा ठंडा करके, गर्म कर अथवा वैद्युत अपघटन द्वारा और अधिक विघटित नहीं किया जा सकता तो वो तत्व कहलाता है। सल्फर एक तत्व है। इसी प्रकार आयरन और कार्बन भी एक तत्व हैं। तत्व के एक नमूने में एक ही प्रकार के परमाणु होते हैं। परमाणु तत्व की सबसे छोटी इकाई होता है। तत्व के भौतिक परिवर्तनों में तत्व के परमाणु अप्रभावित रहते हैं। उदाहरण के लिए द्रव सल्फर का परमाणु पूर्ण रूप से ठोस अथवा वाष्प सल्फर के परमाणु के समान होता है। यद्यपि ब्रह्मांड में पदार्थों की असंख्य किस्में हैं, इन्हें बनाने वाले तत्वों की संख्या सीमित है। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्वों की संख्या चौरानवे से अधिक नहीं है। धातुओं और अधातुओं के रूप में तत्वों का एक महत्वपूर्ण वर्गीकरण है। अधिकांश तत्व धातु हैं, शेष तत्व या तो अधातु हैं या Updhaatu हैं।
Updhaatu, धातु और अधातु दोनों के गुण रखते हैं। पृष्ठ तिरपन। प्रमुख शब्द, Parmanu, Chaalak, Visthapan-Abhikriya, Tanyata, तत्व, Kathorta, Aaghaatvardhaniyata, धातु, Updhaatu, अधातु, Dhwanik. आपने क्या सीखा? धातुओं में चमक होती है, जबकि अधातुओं में चमक नहीं होती। सामान्यतः धातु आघातवर्धनीय और तन्य होते हैं, अधातु नहीं होते। सामान्यतः धातु ऊष्मा और विद्युत के सुचालक होते हैं, परंतु अधातु नहीं होते। दहन करने पर धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर धातु ऑक्साइड बनाते हैं, जो क्षारीय प्रकृति के होते हैं। अधातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर अधातु ऑक्साइड बनाते हैं, जिनकी प्रकृति अम्लीय होती है। कुछ धातु जल से अभिक्रिया कर धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करते। धातु अम्लों से अभिक्रिया करते हैं और धातु लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। सामान्यतः अधातु अम्लों से अभिक्रिया नहीं करते। कुछ धातु क्षारों से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस देते हैं। अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातुओं को उनके धातु यौगिकों के जलीय विलयन में विस्थापित कर देते हैं। धातुओं और अधातुओं का दैनिक जीवन में व्यापक उपयोग होता है। अभ्यास। एक, इनमें से किसी को पीटकर पतली चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है। क, जिंक, ख, फास्फोरस, ग, सल्फर, घ, ऑक्सीजन। दो, इनमें से कौन सा कथन सही है? क, सभी धातुएँ तन्य होती हैं। ख, सभी अधातुएँ तन्य होती हैं। ग, सामान्यतः धातुएँ तन्य होती हैं। घ, कुछ अधातुएँ तन्य होती हैं। तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, फास्फोरस बहुत रिक्त स्थान अधातु है। पृष्ठ चौवन। ख, धातुएँ ऊष्मा और रिक्त स्थान की रिक्त स्थान होती हैं। ग, आयरन कॉपर की अपेक्षा रिक्त स्थान अभिक्रियाशील है। घ, धातुएँ अम्लों से अभिक्रिया कर रिक्त स्थान गैस बनाती हैं।
चार, यदि कथन सही है तो टी और यदि गलत है तो कोष्ठ में एफ लिखिए। क, सामान्यतः अधातु अम्लों से अभिक्रिया करते हैं। ख, सोडियम बहुत अभिक्रियाशील धातु है। ग, कॉपर जिंक सल्फेट के विलयन से जिंक स्थापित करता है। घ, कोयले को खींचकर तारें प्राप्त की जा सकती हैं। पांच, यहां दी गई सारणी में गुणों की सूची दी गई है। इन गुणों के आधार पर धातुओं और अधातुओं में अंतर कीजिए। इस सारणी के मुख्य शीर्षक हैं गुण, धातु, अधातु। गुण शीर्षक के नीचे छह गुण लिखे गए हैं। एक, दिखावट, दो, Kathorta, तीन, Aaghaatvardhaniyata, चार, Tanyata, पांच, ऊष्मा चालन, छह, विद्युत चालन। इनके आगे खाली कोष्ठ दिए गए हैं। छह, इनके लिए कारण दीजिए। क, एल्यूमीनियम की पन्नी का उपयोग खाद्य सामग्री को लपेटने में किया जाता है। ख, निमज्जन छड़ें यानी इमर्शन रॉड धात्विक पदार्थों से निर्मित होती हैं। ग, कॉपर जिंक को उसके लवण के विलयन से विस्थापित नहीं कर सकता। घ, सोडियम और पोटेशियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है। सात, क्या आप नींबू के अचार को एल्यूमीनियम पात्रों में रख सकते हैं? स्पष्ट करिए। आठ, यहां दी गई सारणी के कॉलम एक में कुछ पदार्थ दिए गए हैं। कॉलम दो में उनके कुछ उपयोग दिए गए हैं। कॉलम एक के पदार्थों का कॉलम दो से सही मिलान करिए। कॉलम एक, एक गोल्ड, दो आयरन, तीन एल्यूमीनियम, चार कार्बन, पांच कॉपर, छह मरकरी। कॉलम दो, एक थर्मामीटर, दो बिजली के तार, तीन खाद्य सामग्री लपेटना, चार आभूषण, पांच मशीनें, छह ईंधन। पृष्ठ पचपन। क्या होता है जब क तनु सल्फ्यूरिक अम्ल कॉपर प्लेट पर डाला जाता है? ख लोहे की कील कॉपर सल्फेट के विलयन में रखी जाती है। संबंधित अभिक्रियाओं के शब्द समीकरण लिखिए।
दस, सलोनी ने लकड़ी के कोयले का एक जलता हुआ टुकड़ा लिया और उससे उत्सर्जित होने वाली गैस को एक परख नली में इकट्ठा किया। क, वो गैस की प्रकृति कैसे ज्ञात करेगी? ख, इस प्रक्रम में होने वाली सभी अभिक्रियाओं के शब्द समीकरण लिखिए। ग्यारह, एक दिन रीता अपनी माँ के साथ आभूषण विक्रेता की दुकान पर गई। उसकी माँ ने सुनार को पॉलिश करने हेतु सोने के पुराने आभूषण दिए। अगले दिन जब वे आभूषण वापस लाईं तो उन्होंने पाया कि उनका भार कुछ कम हो गया है। क्या आप भार में कमी का कारण बता सकते हैं? विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, किन्हीं चार धातुओं और चार अधातुओं के लिए सूचक पत्रक, इंडेक्स कार्ड तैयार करिए। पत्रक में धातु या अधातु का नाम, उसके भौतिक गुण, रासायनिक गुण और उपयोगों जैसी सूचना होनी चाहिए। दो, एक लोहार के कार्यस्थल पर जाइए और देखिए कि किस प्रकार धातुओं को ढाला जाता है। तीन, आयरन, कॉपर, एल्यूमीनियम और जिंक की वैद्युत चालकताओं की तुलना करने हेतु कोई प्रयोग सुझाइए। प्रयोग करिए और परिणामों पर एक संक्षिप्त रिपोर्ट तैयार करिए। चार, भारत में आयरन, एल्यूमीनियम और जिंक के भंडार स्थलों की जानकारी प्राप्त करिए। इसे भारत के रेखाचित्र में चिन्हित करिए। ये भंडार किस रूप में पाए जाते हैं, कक्षा में चर्चा करिए। पाँच, अपने माता-पिता, पड़ोसियों, स्वर्णकारों से चर्चा करिए कि आभूषण निर्माण में गोल्ड को वरीयता क्यों दी जाती है। छह, निम्नलिखित वेबसाइटों को देखिए और धातुओं एवं अधातुओं पर क्विज का आनंद लीजिए। Chemistry dot about dot com slash library slash weekly slash B one zero five zero three zero three A dot H T M, chemistry dot about dot com slash O D slash test quizzes slash chemistry underscore tests underscore quizzes dot H T M, W W W dot G C S E science dot com slash Q slash qsmet dot H T M L, W W W dot corrosion source dot com slash handbook slash periodic slash metals dot H T M. इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय 4 यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्यपुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग अमित कुमार, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.